दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि हमारा देश भारत एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। एक कंट्री में डेमोक्रेसी रन कराने के लिए वहाँ पर चुनाव होना निश्चित है। ऐसे ही आज हम जानेंगे भारतीय चुनाव आयोग के बारे में। भारतीय चुनाव आयोग भारत में चुनावी प्रक्रियाओं का प्राधिकरण करता है। यह आयोग 25 जनवरी 1950 को स्थापित हुआ था। आयोग में सामान्यतः मुख्य चुनाव आयुक्त और दो चुनाव आयुक्त होते हैं। हालांकि चुनाव की असली संरचना बदल सकती है और ये चुनाव आयुक्त प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। भारतीय चुनाव आयुक्त का मुख्य कार्य राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संसद, विधानसभा तथा अन्य चुनाव की निगरानी करना है। भारतीय चुनाव आयोग निष्पक्षता और न्याय के लिए प्रसिद्ध है और यह सुनिश्चित करता है कि चुनाव बिना पक्षपात के हो। आयोग ने चुनाव में पारदर्शिता और कुशलता को बढ़ावा देने के लिए कई इनोवेटिव आइडियाज़ को इंट्रोड्यूस किया, जैसे ईवीएम। भारतीय चुनाव आयोग का मुख्य काम है भारत में लोकतांत्रिक सिद्धांतों को अपनाते हुए देश में फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराना। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और नीचे SUBSCRIBE बटन को दबाकर हमारे चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें।